यह मनरपुर की सुभा का नजारा आज हमने सोचा कि मनरपुर के कुछ खास खास जगों को हम कवर करें बहुत ही छोटा जगह है बट जो भी दो तीन जगह है हमको लगा कि हमें सुभा सुभा जाकर कि आज हम हाँ पर कवर करना चाहिए सबसे पहले हम जा रहे हैं मघवपूर का CSI CNI Church तब ही हम CNI Church के काफी करीब पहुच चुके हैं हम हार्टली दो मेर्ट में पहुच जाएंगे सेंट अगस्टीन कॉलिज और उसी के बाजू में सेंट अगस्टीन कॉलिज भी है तो वहां भी हम प्रश ब्लॉगिस करने की पुशिश करेंगे यह काफी यह बड़ा सा अच्छा सा मैदान है यहां पर चर्च के सामें और इसके अपोईट में सेंट अगस्टीन भी है वह आपको बाद में निखाते हैं तो यह है मलहरपूर का CSI चर्च यह काफी पुराना चर्च है यहां के लोग बोलते हैं यह उससे पी काफी पुराना है किस यह में बना था यह मुझे मादम नहीं है अगर इसको हो रहे होंगे करीब 70-75 साल करीब हो रहे होंगे काफी सुन्दर चर्च है यह है हम अंदर जाने की कोशिश कर रहे हैं मगर काफी सुबह है तो यहां में कोई वाच्मेन वेगारा नहीं है फिर भी हम जाने की कोशिश करेंगे यहां से करेंगे यहां में जाने की करेंगे यहां में जाने की करेंगे चर्च का कैमपस है और इधर कुछ कंस्ट्रक्शन का काम भी चल रहा है आप इसके थोड़े दूर पर ही है यह जो बिल्टिंग आपको दिखाई दे रहा है यह है संट अगस्टिन स्कूल संट अगस्टिन स्कूल है यह यह में काफी पुराना है मेरे बड़े भाईया और मेरे मम्मी भी यही से बड़ी है यह स्कूल है मेरे मामा के लड़के जो बड़े मामा के लड़के और भी यह से पड़े थे और यह काफी पुराना है और बहुत सारे लोग यह से पड़े हैं इस तरफ जह है यह संट एक स्टीम वाइस उस्टेल है हम यहां से हम जा रहे हैं और हम मनदपुर का कोईल नदी जो है उसकी करब जाएंगे वो भी काफी खुप्सूरत नदी है और यह है पुल और पुल के नीचे है कोईल नदी कोईल रिवर यह देखें यह है कोईल रिवर अभी ज्यादा पानी नहीं है और बर्साद की टाइम पर काफी भर जाता ही है काफी किनारे तक आजाता है काफी डेजरस है जाता ही है इस नदी में जब हम छोटे थे तो हम यहां में नाने क्लाते थे और मैं करीब दो तीन पर डुकते डुकते बचाओं यहां पर तेरे को स्विंग आई ही नहीं कभी सुबा सुबा कर नजारा गाउं और कस्बे का एक मिक्षर है यह इसको प्रुफर गाउं भी नहीं बोल सकते हैं गाउं से थोड़ा सा जादा ही है मनौरपूर और टाउन से थोड़ा सा कम है अब ही हम जिस एरिया में जा रहे हैं उस एरिया को बोलते हैं तिर्ला जो मेरी में स्टेशन से करीब 3-4 km होगा तिर्ला बैसिकली एक रेसिदेनेशल एरिया ही है जहामे लोगों ने काफ़ी जबील लेकर के अपने पर बना दिये हैं यहां आपार्ट्रमेंट का सिस्टम नहीं मिलेगा आपको मेल दी आपको के वाद इंटिविजर हाउसिस मिलेंगे यह है तिर्ला एरिया है तिर्ला बोल सकते हैंक सबब है मनापूर का अगर वो मनापूर में ही आता है छोटे से जगह है तो हार्टली चार या पांच किलेमेटर होगा उससे ज्यादा नहीं है यह है मनापूर का डिग्री कॉलेज यह नया बना है काफी खुब सूरत है यह नया बना है काफी खुबसरत बना है इसका आर्ट टेक्चर भी वह काफी अच्छा है काफी जगा मुझा बना है वह न ouais रहरत रहरत प्रॉबसरत आर्ट प्रॉबसरत यह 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 व और यह है सेंटागेस्टिन कॉलेज यह नया बना हुआ है इस्कूल के केमपरिशन में काफी नया है और अभी हम जा रहे हैं मनापूर का मार्केट एरिया अभाजूमे स्टेशन है और आगे इस रशता इन जा रहा है तो है मार्केट एरिया साम केटा में है काफी अचछा काम भीड़ हो जाता है काफी सारे गुल कपेगेट ठेले लेगते हैं यहां बे अगे इस मार्केट एरिया है यह क्रामे सारे दुकान है अगर अंदर गली मार्केट एरिया है जो स्टेशन के जस्ट पीछे है और हम अभी भूम रहे हैं समोसी की तलाश में कि कहा हम कुछ समय सा खाने को मिल जाए सुबा सुबा समोसा और गरम-गरम चाए अभी नास्ता करके चल दिये हैं और इधार का एरिया एक्स्पोर करने के लिए एक नहीं नहीं रेस्टरेंट कुला यहां पर कोईना रेस्टरेंट के लोकल्स बोटे है का अच्छा खाना मिलता हूं पर मैंने कब है अच्छा मेलता है यहां के लोकल्स बोलते है कि खाना बहुत अच्छा मिलता है मैंने कभी खाया नहीं है, बट जिकने लोगे में भी खाया है यहां पर, सब को कहना है कि खाना यहां बहुत ही अच्छा मिलता है तो मुलबपूर का पूरा एक चेक्कर लगाने के बाद हम फिर से अपने घरा पहुंचे हैं चोटी थी जगाया है, बड़ा बड़ा नहीं है, बट स्टिल मजा आता है यहां कोने, यह हमारा देप